फ्रेंड, आज हम बताएंगे आपको चार fancy mithaai, दो बर्फ़ वाली और दो बिना बर्फ़ वाली। हमने ये पाँच लीटर मिल्क लिया है और आप चाहें तो रेडीमेड मीठा मावा यानी कि खोया आता है उससे भी बना सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ मिल्क लिया है पाँच लीटर फुल फैट भैंस का। और इसमें हमने डाला है चार सौ ग्राम चीनी यानी कि शुगर। तो यहाँ पे हम आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे, फटाफट इसको बता देंगे आपको कैसे बनाना है मीठा मावा, ठीक है। क्योंकि ये पूरा वीडियो नौ मिनट का है, इसमें हम आपको चार मिठाई बताएंगे, वो भी क्रश वाली मिठाई है, ऑरेंज क्रश और पाइनएप्पल क्रश। तो यहाँ पे आपको चलाते रहना है फटाफट, ताकि मावा वाइट भी आएगा और नीचे जलेगा नहीं। और ये मीठा मावा है, इसमें हमने चीनी भी डाला है ना। और आप जल्दी जल्दी चलाएंगे तो इसमें दाना भी नहीं आएगा, एकदम लीसा होगा, यानी कि चिकना माल निकलेगा। ये देखिए हमने उतार लिया है। अब इसकी है ना हम नीचे उतार के गुठाई कर लेंगे। मैंने आपको यहाँ तक जल्दी जल्दी बता दिया है। और हमारे हलवाई भाइयों को तो मीठा मावा बनाना आता है, और जिनको नहीं आता है तो वो सीख सकते हैं। और आप चाहें तो मीठा मावा तैयार भी आता है, मीठा खोया। ये देखिए इस तरह का रखना है। अब इसको हम चौकी में निकाल देंगे और इसमें से निकाल के ना बाद में हम आपको तुरंत ही इसमें फ्लेवर बनाना बताएंगे। ये हमने कढ़ाई रखा, इसमें हम पहले डालेंगे पाइनएप्पल क्रश, और हमें ज़्यादा नहीं डालना है, सौ ग्राम क्रश डालना है, क्योंकि हमने इसमें पाँच लीटर दूध में जितना भी माल निकला है उसमें से हमें चार मिठाई बनाना है, तो हमने सौ ग्राम क्रश डालना है। और इसमें मीठा मावा कितना डालेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा वजन करके, ठीक है। ये सौ ग्राम हमने पाइनएप्पल क्रश लिया है, गैस को हमने ऑन कर दिया है। इसमें चाशनी या पानी की मात्रा ज़्यादा रहती है तो उसको जलाना है, यानी कि चाशनी की मात्रा रहती है। और ये हमने लगभग डाल दिया साढ़े तीन सौ ग्राम जितना मीठा मावा, साढ़े तीन सौ ग्राम। और इसके बाद हमने ये डाला है पाइनएप्पल एसेंस है कलर वाला, ठीक है। तो इससे कलर भी आ जाएगा और सेंट तो हमने क्रश डाला है लेकिन फिर भी हल्का सा आ जाएगा। अब इसको हम निकाल देंगे। इसके बाद हम बनाएंगे पाइनएप्पल सॉरी ऑरेंज फ्लेवर। ये ऑरेंज का क्रश है, ये भी हमें सौ ग्राम जितना डालना है। गैस को ऑन कर देना है और इसका भी चाशनी है ना थोड़ा ये कर लेना है। और यहाँ पे मीठा मावा डालते समय वीडियो स्किप हो गया था तो ऐसा ना समझें, ठीक है। ये देखिए हो गया। इसके बाद ही हम तुरंत इसमें मीठा मावा डाल देंगे। तो यहाँ पे वीडियो स्किप हो गया था।
यानी कि रिकॉर्ड नहीं हुआ था। इसको भी थोड़ा सेक लें। मीठा मावा डालने के बाद एक से दो मिनट सेकना है। इसके बाद इसमें भी हम ऑरेंज लिक्विड यानी कि कलर वाला डालेंगे, इससे कलर भी आ जाएगा और सेंट भी अच्छा आ जाएगा, एसेंस बोलते हैं ना। और इसका टेस्ट तो काफ़ी अच्छा रहेगा ऑरेंज जैसा, क्योंकि हमने इसमें ऑरेंज क्रश इस्तेमाल किया है और हल्का सा एसेंस भी इस्तेमाल किया है। देखिए दो हो गया और ये वाइट, इसमें से हम दो आपको मिठाई की डिज़ाइन बनाना बताएंगे और जो ऑरेंज और पाइनएप्पल है उसमें से भी दो डिज़ाइन बना, बनाना बताएंगे। ये वर्क वाली मिठाई है, ठीक है। उसके बाद हमने इसमें काजू बादाम लिया है और ऑरेंज जो फ्लेवर था उसको अंदर भर के इसमें हमने सब में भर दिया है, ताकि अंदर टेस्ट भी अच्छा आएगा, क्योंकि ये वाइट है ना, इसके लिए अंदर कुछ ड्राई फ्रूट होना चाहिए। आपको पहले गोल करना है, फिर रोल बनाना है, उसके बाद इस तरह से दोनों उंगली और अंगूठे की मदद से ऐसा आकार आपको देना है। उसके बाद आपको बरक लगा देना है, फिश टाइप का आपको आकार देना है। और ये मिठाई तैयार होने के बाद बहुत ही बढ़िया इसका लुक भी रहता है। ये देखिए बहुत ही मस्त लग रही है। तो आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। पीछे हमने लगाया है टूटी फूटी और आगे पिस्ता, बीच में काजू, और बहुत ही अच्छा इसका शो आता है। ये दूसरी डिज़ाइन है, ठीक है, वाइट में ही है। आप चाहें तो वर्क, वर्क है ना, इग्नोर कर सकते हैं और अंदर इसमें दूसरे फ्लेवर का मटेरियल भर सकते हैं काजू बादाम डाल के। यहाँ पे हमने आपको सिर्फ डिज़ाइन बताया है और जो नेक्स्ट दो मिठाई है उसमें हम आपको फ्लेवर तो बताया ही है, लेकिन डिज़ाइन भी अलग रहेंगी। इसी तरह से आपको बरक लगा देना है और इसमें बादाम लगाना है। उसके बाद पीछे पिस्ता और आगे आपको कलर वाली दो लाइनिंग मारना है, या केसर भिगो के भी आप लगा सकते हैं। इसी तरह से ये भी आपकी मिठाई कंप्लीट हो गई। अब हमने जो पाइनएप्पल क्रश लिया था उसकी मिठाई बना रहे हैं। तो पहले आपको कट के कर लेना है, जो भी साइज़ बनाना चाहें आप, 10 ग्राम 15 20 ग्राम तक का। और दोनों हाथों की मदद से इस तरह का आपको आकार देना है, भंवरे जैसा आकार देना है, ठीक है।
इसी तरह से आपको आकार देना है। ये बिना वर्क वाली मिठाई है। और जब ये मिठाई का डेकोरेशन हो जाता है तो बहुत ही अच्छा लुक आता है। इसी तरह से हमने ऑरेंज क्रश के भी गोले कर लिए हैं। ये मटेरियल है ऑरेंज क्रश का, इसको आपको गोल शेप देना है। और ये जो है ना कोकोनट पाउडर है, यानी कि गरी का बुरादा, इसमें आपको लगा लेना है। इसके बाद हम इसमें भी डिज़ाइन देंगे और जो सामने मिठाई रखी है उसको भी डिज़ाइन देंगे बाद में। लेकिन पहले हम ऑरेंज वाली मिठाई को, यानी कि हम संतरा का शेप इसमें देंगे, तो इसको पहले तैयार कर लेते हैं। ये हमने गोल कर लिया है, इसको बहुत ही अच्छे से गोल शेप दे दिया है। उसके बाद हमें चाकू से साइड में से लाइनिंग मारना है और आप चाहें तो इसको पूरे पीस को क्रश में डुबो के भी रख सकते हैं, तो बहुत ही बढ़िया रहेगा और टेस्ट भी इसका अच्छा आएगा और इसकी शाइनिंग है ना बहुत ही बढ़िया रहेंगी। ये देखिए, आपको रियल संतरा जो रहता है ना वैसा ही, जब छीलने के बाद रहता है ना वैसा ही सेम दिखता है, छीलने के बाद जैसा रहता है ना वैसा। और इसके बाद हम इस पर चाकू से डिज़ाइन कर लेंगे। चार लाइन मारना है आपको और लाइनिंग है ना क्रॉसिंग में करना है। कटोरी में लगाने के बाद इसका डेकोरेशन भी अच्छे कर देंगे। वाटर बाटी लगाना है। देखिए हमने इस पर बादाम लगाया, आगे हल्का सा केसर कलर लगाएंगे, आप चाहें तो केसर भिगो के भी लगा सकते हैं। पीछे की साइड से पिस्ता लगाएंगे, इसका भी बहुत ही अच्छा लुक आ जाता है। और जो हमारा संतरा है ना, इसको हम ऑरेंज क्रश ऊपर से डाल रहे हैं ताकि और भी अच्छा टेस्ट आएगा। अंदर आप चाहें तो काजू भर सकते हैं, मैंने भी भरे हैं। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें।